तो आज देखने वाले हैं VS Code का एक नया फीचर जो कि VS Code ने अभी भी इंट्रेड्यूस किया है तो इसमें हमको एक extension डाउनलोड करना है जिसका नाम VS Code है अब VS Code extension Chrome पर लिखो के तो आपको मिल जाएगा जैना आज के बाद हमको लिखना है code and space type करोगे तो VS Code ये ब्राउजर पर से दिखने लग जाएगा देना आपको एक कोई भी रिपॉजटर ले ले लेना है और जिसके गेटप.com के आगे वाला URL कॉपी करना है यहां पर पेस कर देना है तब इससे क्या होगा कि आपका यह जो और य डाउनलोड करने के सर्वत नहीं है या भी काम करने लग जाए आपका और यहीं से रण कर सकते हैं पर कोड बीज बन जाता है इसका तो देट से कैस नए फीचर जाने